चलिए आज हम पढ़ते हैं क्रिया। क्रिया यानी काम। जब हम छोटे होते हैं तो इन्हें एक्शन वर्ड बोलते हैं। जब छोटे होते हैं तो हम इसे किस प्रकार पढ़ते हैं? इंग्लिश में हम इसे एक्शन वर्ड के रूप में पढ़ते हैं। एक्शन मतलब हम जो भी क्रिया काम कर रहे हैं वो होता है हमारा एक्शन। तो क्रिया क्रिया का मतलब भी होता है काम। हम जो कार्य कर रहे हैं उसी को क्रिया बोला जाता है। हमने जो कार्य किया है, हम जो कार्य आगे करेंगे, वो सभी ये हमारे टेंस में आ जाते हैं, किस समय के अनुसार हमने कार्य किया है। लेकिन क्रिया क्या है कि हमने जो कार्य किया है, आज करो, कल करो, परसों करो, करो, लेकिन जो कार्य हुआ है, जो काम हो रहा है, वो सभी कार्य होते हैं क्रिया। मतलब मैं पढ़ा रही हूँ, तो ये पढ़ा रही हूँ, ये पढ़ाना क्या होता है? एक क्रिया। मैं खड़ी हूँ, मैं खड़ी हूँ, मैं देख रही हूँ, मैं देख रही, मैं बोल रही हूँ। बोलना, देखना, खड़ा होना, हम्म, दे, चलना, फिरना, घूमना, चलना, इधर उधर घूमना, ये सभी होते हैं क्रिया। ये सभी क्या होते हैं? क्रिया। जब हम एक साथ, जैसे मैं अभी हूँ तो मैं बोल भी रही हूँ, देख भी रही हूँ, खड़ी भी हूँ, हिल भी रही हूँ, तो ये सब एक साथ हम एक बार में बहुत सारी क्रियाएं करते हैं। ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ सोनू खेल रहा है, तो सोनू खेल रहा है तो खेलना एक क्रिया है। सोनू पढ़ रहा है तो पढ़ना एक क्रिया है। वह जा रहा है, जाना भी एक क्रिया है। वह सो रहा है, सोना भी एक क्रिया है। वह खेल रहा है, वह हंस रही है, हम्म, तो हंसना भी एक क्रिया है। वह जाग रही है तो वो भी एक क्रिया है। मतलब कि जो कार्य हम कर रहे हैं, जो कार्य हम करते हैं, उसे बोला जाता है क्रिया। और क्रिया, क्रिया इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वर्ब। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वर्ब। ठीक है, इसे इंग्लिश में वर्ब बोला जाता है। ठीक है, जैसे तो अब इसका उदाहरण, इसका, इसका आप परिभाषा क्या लिख सकते हैं? तो जिन शब्दों से, शब्दों से किसी कार्य, किसी काम करने, किसी काम का बोध, बोध होता है, उसे क्रिया कहा जाता हैं, जैसे खेलना, पढ़ना, सोना, खाना, पीना, चलना, दौड़ना आदि बहुत सा। इससे आगे हम लिखते जाएँ पूरे ब्लैक बोर्ड भर जाएँगे। आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि हम जो भी कार्य करते हैं वो क्रिया होता है। हम जो भी कार्य करते हैं वो क्या होता है? क्रिया होता है। यहाँ तक कि सोना भी एक कार्य है, सोना भी एक कार्य है, पढ़ना भी कार्य है, हंसना भी कार्य है, मुस्कुराना भी कार्य है, ठीक है। तो इस प्रकार अगले बार से मम्मी कहेंगी कि सो रहे हो तो बोलना मैं सोने का कार्य कर रहा हूँ, मैं सोने का कार्य कर रहा हूँ, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि क्रिया का मतलब होता है काम, जो कार्य मैं कर रही हूँ। अगर मैं खड़ी हूँ तो खड़ा होना भी एक कार्य है, बैठना भी एक कार्य है, सोना भी एक कार्य है, ठीक है। अब इसे हम देखते हैं कि जब सेंटेंस का प्रयोग करते हैं, अब देखिए इसमें इसमें ये जो शब्द है सोना, देखिए इन सबों के पीछे में ना लगा हुआ है। आप देखोगे तो इन सबों के पीछे में क्या लगा हुआ है? ना। यानी कि जो क्रिया होती है उसका जो मूल शब्द है, जो मूल शब्द होता है वह खेल है। खेल रहा है इसीलिए उसे क्यों, जो खेल रहा है उसे खेलना बोल रहे हैं, जो पढ़ रहा है पढ़ना। सो, सो उसका मूल शब्द है और उसमें ना क्या है, एक प्रत्यय जुड़ गया है। ना क्या है, उसके साथ प्रत्यय जुड़ा हुआ है। खा मूल शब्द है और उसमें ना जुड़ा हो तो खाना, पी में ना जुड़ा है तो पीना, चल में ना जुड़ा चलना, दौड़ में ना जुड़ा तो दौड़ना। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो क्रिया होते हैं उसको उसके एक मूल शब्द होता है और वो मूल शब्द में में एक प्रत्यय जुड़ता है जो वो समय को बताता है कि वो किस समय हुआ, ठीक है। चलिए अब इससे इससे आगे हम पढ़ते हैं कि क्रिया के कितने रूप होते हैं। क्रिया के कितने रूप होते हैं। अब तो क्रिया दो प्रकार के होते हैं, सकर्मक और अकर्मक।
सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब आप देखो सकर्मक और अकर्मक, ये क्या होता है? सकर्मक, अब देखिए स मीन्स साथ होता है, अकर्म, कर्म मतलब जिस पे काम किया जाता है, मतलब कि जब एक ही सेंटेंस में एक से अधिक संज्ञा हो, सर्वनाम हो तो सकर्मक, मतलब जिस पे काम किया गया वो हो गया सकम सकर्मक क्रिया। जैसे राम पुस्तक पढ़ रहा है, राम क्या पढ़ रहा है तो पुस्तक पढ़ रहा है, राम पुस्तक पढ़ रहा है, तो मतलब क्या हुआ कि राम, यहाँ पुस्तक एक ऑब्जेक्ट है, कर्म है, तो कर्म काम किस पे हो रहा है? राम जो कार्य कर रहा है वो किस पे कर रहा है? पुस्तक पे कर रहा है, तो उसे बोलते हैं सकर्मक। उसे क्या बोलते हैं? सकर्मक। माँ पानी ला रही है, क्या ला रही है? पानी ला रही है। वह सड़क पर जा रहा है, कहाँ जा रहा है? सड़क पर जा रहा है। वह पौधे लगा रहा है, क्या लगा रहा है? पौधे लगा रहा है। तो जब किसी पे कार्य हो रहा है तो उसे बोलते हैं सकर्मक, मतलब सकर्मक, उसके साथ कर्म है, यानी कि सकर्मक क्रिया हुई। जिसके साथ कार्य होता है हम्म, वो उस सेंटेंस में होता है तो उसे सकर्मक बोलते हैं। और वहीं पे अकर्मक है, मतलब आ मीन्स नहीं, तो जिसमें कर्म नहीं होता है, जैसे सीता सो रही है। अब सीता सो रही है तो सीता किसी पे सो रही है थोड़े है, सीता सो रही है, सीता हंस रही है, सीता गा रही है, हाँ, मीना जा रही है। अब देखिए जा रही है, कहाँ जा रही है पता नहीं, हम्म, कहाँ जा रही है पता नहीं, क्या गा रही है पता नहीं, सीता क्या गा रही है पता नहीं, सीता गा रही है, बस गा रही है, इसमें कोई कर्म नहीं है, इसमें कोई कर्म नहीं है। तो जो जिसमें कर्म नहीं हो उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं, और जिसमें कर्म हो, जिसमें कर्म हो उसे क्या बोलते हैं? सकर्मक क्रिया। उसे क्या बोला जाता है? सकर्मक क्रिया। यानी कि जब आप कोई सेंटेंस बोलते हैं तो बोलते हैं मेरा भाई मुझे मार दिया, मेरा भाई मुझे मारा, यानी कि मेरा भाई मुझे मारा, यानी जो मुझे मार, मेरा भाई है वो क्या है? कर्म, ठीक है। और वही अकर्मक क्रिया होगा तो मैं रो रही हूँ, मैं रो रही हूँ तो मैं रो रही हूँ, मैं खुद रो रही हूँ, मैं किसी पे कोई कार्य नहीं कर रही हूँ, तो ये हो गया अकर्मक क्रिया। तो अब आप समझ गए होंगे कि सकर्मक किसे कहते हैं और अकर्मक किसे कहते हैं। मतलब क्रिया के दो रूप होते हैं एक ही सेंटेंस के, एक ही क्रिया को हम दो रूपों में प्रयोग कर सकते हैं, सकर्मक में और अकर्मक में, ठीक है। तो इस प्रकार हम अगले वीडियो में सकर्मक और अकर्मक के उदाहरण देखेंगे, ठीक है। धन्यवाद।